आपका आज के हिंदी सेशन में स्वागत है सबसे पहले आप अपनी इकरफ नोट बुग, पैंसिल और हिंदी लिट्रेचर की बुग, सुर्भी, हिंदी पार्ट माला निकाल लीजिए और ध्यान पूर्वक की सेशन को अटेंड करें सबसे पहले आप अपनी पुस्तक का पार्ट नमबर चार और प्रिष्ट नमबर तीज खोल लीजिए आज हम पार्ट नमबर चार बया का घर पढ़ेंगे बच्चों यहाँ पर जो बया है यह एक चिडिया का नाम है और घर को हम इंगलिश में क्या कहते हैं? तो इस प्रकार आज हम एक चिडिया के घर पर आधारित यह कहानी पढ़ेंगे तो बच्चों इसको पढ़ाने का हमारा मुख्य उदेश आपको नटकट यानि शरारती लोगों से बचकर रहने के बारे में सीख प्रदान करना है एवं बिना मागे किसी को सलाह ना देने के बारे में शिक्षा प्रदान करना है तो चलिए अब हम सार के माध्यम से इस कहानी को समझते हैं यह बया है यह नटकट बंदर है और यह वन में रहने वाले अन्या पक्षी हैं किसी वन में एक नटकट बंदर था वो सारा दिन एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर कि बंदर भया हर रोज ऐसी शिरार्टे करना अच्छी बात नहीं है यहां पर वन में कौन सा डॉक्टर है जो तुमारा इलाज करेंगे लेकिन जो बंदर था वो किसी की बात नहीं सुनता था समझाने पर खीं खीं करके हसने लगता और फिर बात को अंसुना कर देता उसी इसी प्रकार करने से जो अन्य पक्षी थे उनकी जो घोंसलों में अंडे थे वह गिरकर तूट जाते थे और जो ननहीं बच्चे थे उनके वह भी गिरकर परिशान हो जाते थे तो इस प्रकार जो अन्य पक्षी थे वह बहुत ही परिशान थे नटकर बंदर से नेकिन बंदर ने तब भी अपनी श्रारते कम नहीं की तो एक दिन बरसात के मौसम के कारण जमा जम यानि बहुत तेज वर्ष आई जिसके कारण बंदर पूरा भीग गया ठंडी हवा होने के कारण उसे बहुत ठंड लगी लेकिन उसके पास तो कोई ठिकाना ही नहीं था रहने के ल लिए इधर उदर सहारा ढूंदना चाहा लेकिन उसने तो कभी ऐसा कोई काम किया ही नहीं था कि जिससे उसको सुख सुविधा प्राप्त हो तो उसने क्या किया एक पेड़ के पत्तों की नीचे ही छिपना शुरू कर दिया लेकिन उन पेड़ के पत्ते भी उसको छिपा न आया हुआ था गोंसले में उसका पूरा परिवार रहता था उसके परिवार में वह और उसके बच्चे रहते थे तो जब उसने देखा अपने गोंसले से निकल कर कि नीचे कोई बंदर है तो उसने बंदर को समझाया बंदर भाईया मैंने आपको कितनी बार समझाया था कि आरते मत करो आपने तो मेरी बात सुनी नी तो जब बया ने उसको समझाया तो जो बंदर था वो बहुत ही क्रोधित हो गया बया ने बोला कि आगे से मेरी बात को अच्छे से समझ लेना आप मिहनत करना और अपने लिए समान इकठा करके रखना और घर बना लेना अपना तो जब बया ने इतनी बात कही तो बंदर क्रोट से लाल हो गया तो उसने गुसे में आकर बया का घुंसला ही तोड़ डाला तो जब धर्ती पर गिरा हुआ बया ने घुंसला देखा वो रोने लगी कि आज के बाद मैं इसको कुछ भी नहीं समझाओंगी इसको तो कुछ बताना ही व्यर्थ है तो जो दूसरे पक्षी थे वह भी बोलने लगे कि आज के बाद हम इसको मोह नहीं लगाएंगे तो बच्चो इस प्रकार हमें इस कहानी से क्या शिक्षा मिली कि नटकट और शिरार्ती जानवर से और इंसानों से बचकर ही रहना अच्छा है हमें किसी को भी मुफ्त मिसला नहीं देनी चाहिए जब तक कि कोई हमसे मांगे ना तो चलिए अब हम इस चैप्टर की रीडिंग करते हैं लेकिन रीडिंग से पहले हम इसके डिफिकल्ट वर्ड कर लेंगे चलिए अब आप अपने पेश नंबर 30 पर आ जाईए सबसे पहले यहां पर है व लो डबल एस नट खर्ट यानि नॉठी और यू जी एच टी वाई नॉठी नेक्स्ट वर्ड है चलांगे यानि जंप जे यू एमपी नेक्स्ट करत जिसको हम इंग्लिश में एक्टिविटीज बोलते हैं एसी टी आई वी आई टी आई एस नेक्स्ट वर्ड है मस्ती तो बच्टो मस्ती को हम इंग्लिश में कहते हैं यह तो आपको आता ही होगा जी हाँ इंज्वाई स्पेडिंग देखिए ए एन जे ओ वाई नेक्स्ट वर्ड है जंगर जिसको हम इंग्लिश में फोरेस्ट कहते हैं ए फो आर इस टी अब आप अपने पेज नंबर थर्टी फर बस्ट पर आजाएए यहां पर वर्ड है परिशान जिसको हम चिंतित कहते हैं और इंग्लिश में कहते हैं एंग्शिस स्पेलिंग देखिए ए ए ए ए एक्स आई ओ यूएस नेक्स्ट है शेतानिया जिसको हम इंग्लिश में नौटिनेस कहते हैं एन ए यू जी एच टी next word है वर्षा तो बच्चों इसके स्पेलिंग तो आपको बहुत अच्छे से आती होंगे rain, rain के स्पेलिंग देखिए r-a-i-n next word है खोज यानि सर्च s-e-a-r-c-h next है फुर्सत जिसको हम इंग्रिश में free time कहते हैं f-r-e-e-free, t-i-m-e, time next है प्रयत्न, प्रयत्न की प्रनांसियेशन और स्पेलिंग देखिए बच्चों प के पैल में पदेन य, आधात, न, प्रयत्न English meaning देखिए try, t-r-y, try next word है तरस जिसको हम इंग्रिश में pretty कहते हैं p-i-t-y next, नश्ट, स्पेलिंग देखिए पूरान, आधा, शर्षट, कोन, ट, नश्ट, जिसको हम इंग्रिश में destroy कहते हैं d-e-s-t-r-o-y next, प्रबंध यानि arrangement a, डबल आर, a, n, g, e, m, e, and t next word है क्रोध क्रोध की स्पेलिंग देखिए कक के पैर में पदेन, कक को छोटाओ, ध, क्रोध जिसको हम एंगर कहते हैं a, n, g, e, r तो चलो बच्चो, अब हम reading स्टार्ट करते हैं आप page number 30 खोल लीजिए मूर्ख और उदंड बच्चो, मूर्ख मतलब बेवकूफ उदंड मतलब बद्दमीज को शिक्षा दीना व्यर्थ है यानि विकार है इसमें अपनी ही हानी है हानी यानि नुकसान है तो बच्चो, इसमें यह बताया गया है कि जिसको कोई समझ ही ना आए कि कोई क्या समझा रहा है तो उसको कोई भी बात समझाना बिलकुल व्यर्थ है अगर हम उसको को समझाएंगे तो उसमें हमारा ही नुकसान होगा ऐसी ही कहानी आज हम पढ़ेंगे तो आईए कहानी पढ़कर जाने की वक कहानी कौन सी है एक था बंदर, बड़ा ही शराती और नटकट एक वरिक्ष से दूसरे वरिक्ष पर चलांगे लगा कर भागने में उसे बड़ा मज़ा आता बच्चों वरिक्ष के स्पैलिंग देखिए वक के पैर में री, क्ष, वरिक्ष कभी कभी किसी विक्ष की डाली को पकड़ कर जूला जूले लगता और बहुत सारे कर्तब दिखाता देखकर दूसरे जानवर हंस्ते कभी कभी कोई प्यार से समझाता अरे भाई इस तरह सारा दिन उचलकूद और मस्ती करते रहने से गिरने और चोट लगने का भी खत्रा है जंगल में कौन से डॉक्टर बैठे हैं जो तुमारा इलाज करेंगे बच्चो हमने इस पराग्राफ में पढ़ा कि एक वन में एक बंदर रहता था जो कि बहुत नटकर था और वह सारा दिन उचलकूद करता रहता था एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर और इसके यह करतब देखकर जो दूसरे पक्षी थे वह उस पर हसते भी थे और उसको समझाते भी थे यह बंदर भया सारा दिन उचलकूद करना अच्छी बात नहीं है क्योंकि इससे हमें चोट में लग सकती है न तो हमारे पास जंगल में कौन सा डॉक्टर है कि जो हमें इलाज करके दवा दे दे तो चलिए अब हम रीडिंग कॉंटिन्यू करते हैं पेज रंबर 31 खोल लीजिए सुनकर बंदर खींखींखीं हसता फिर उसी तरह मस्ती से उचलकूद करने लगता बच्चो यहाँ पर जो खींखींखीं है यह बंदर का सांड है जैसे वो हसता था पेडों पर बार बार उचलने कूदने से उन पर बने हुए पक्षियों की घोंसले भी हिलने लगते कभी कभी उन में से किसी पक्षी का अंडा धर्ती पर गिर कर तूट जाता या कोई नन्हा बच्चो यहाँ पर न पर स्ट्रेस है क्योंकि पूरे नक के बाद हाफ न है गिर पच्चा गिर कर परिशान हो जाता उसकी चीन चीन से सारे पक्षी बाहर आ जाते बंदर को समझाते भाई ऐसी शेतानिया मत करो जिससे दूसरों को परिशानी हो तो कि जब कोई भी पक्षी उसको समझाता था बंदर को वह कुछ नहीं समझता था वह सिर्फ हास देता था और फिर से श्रात्य करना शुरू कर देता था और उसकी श्राहरतों से जो दूसरे पक्षी थे उनको नुकसान भी होते थे क्योंकि उन्होंने जो गोंसले बनाए हु कि तुम शितानिया मत करो जिससे दूसरे कठिनाई में आ जाएं आगे रीडिंग कॉंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट पेराग्राफ देखिए पर बंदर एक कान से सुनता और दूसरे कान से निकाल देता दिन बीटते गए धीरे धीरे मौसम बदला और बरसात आ गई पर शरार्ती बंदर की आत्तों में कोई फरक नहीं पड़ा वह और भी ज्यादा बढ़ चड़ कर शितानिया करने लगा देख देख कर पक्षी कलब ते उन्हें डर था कि कहीं ये शरार्ती बंदर उनकी घूसलों को ही न गिरा दे तो बच्चों हमने इसमें पड़ा कि जो बंदर था वो किसी की बात नहीं सुनता था अनसुनी कर देता था सकी बात मौसम बदलने पर जब बरसात का मौसम आया तो जो शरार्ती बंदर था उसने कुछ भी नहीं सोचा तो उसने अपने शरार्ते जो थी और बढ़ चरक करने शुरू कर दे तो जो दूसरे पक्षी थे वो बहुत दुखी होते थे कलपते का मीनिंग है दुखी होना कि कहीं यह हमारे घूंसले को ही न गिरा दे रीडिंग कॉंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट पहरा देखिए फिर एक दिन बड़े जोर की वर्षा आई ऐसी जमाजम वर्षा कि सब और पानी ही पानी जमाजम मतलब बहुत तेज अकाश में बादल और घटाएं चा गई थी बहुत थंडी हवाएं चल रही थी बंदर पूरी तरह भीग गया था तेज थंडी हवाओं से भी वह परिशान था किसी तरह सिल छिपाने के लिए ठिकाने की खोज में था पर उसने अपने लिए कोई घर तो बनाया ही नहीं था अपनी शरारतों से भला उसे फुरसत कहा थी हार कर अब वह वरिक्ष के पत्तों में चिपने का प्रयत्न कर रहा था भीग कर वह थर-थर कापने लगा तो बच्चो जब बहुत चोर से वर्षा आई तो फिर क्या हुआ बंदर भीग गया भीगनी के बाद उसे ठंड भी लगने लगी तो उसने सोचा आप मैं कहा जाओ वो ऐसी जगा ढूनने लगा जहांवर अपने आपको सुरक्षित कर ले तो उसको कोई भी स्थान जब नहीं मिला तो उसने एक पेड़ के पत्तों से ही अपने आपको ठकना शुरू कर दिया और वो थर-thर काप रहा था नेक्स्ट रीडिंग कॉंटिन्यू करते हैं उसी वरिक्ष पर एक बया ने अपने लिए एक सुन्दर घोंसला बनाया हुआ था बच्चो मैंने आपको बताया था ना कि बया कौन है जी हाँ चिडिया जिसमें बया और उसके बच्चे रहते थे साथ ही बया ने वर्शा के दिनों के लिए अन के दाने बच्चो अन पे न पे स्ट्रेस डालेंगे क्योंकि यहाँ पर फिर से न हैं हाफ न भी है इकठे कर लिये थे इसलिए अपने गोंसले में चिप कर बया और उसका पूरा परिवार वर्शा का मजा ले रहा था जब मन होता वे अपने इकठे किये हुए दाने चुपते और चीं चीं वाला गाना गाने लगते तो बच्चो आपने जाना इस पैराग्राफ में कि जिस व्रिक्ष के पत्तों में बंदर चिप रहा था उसी व्रिक्ष के उपर बया जो की एक चिडिया थी उसने अपना गोंसला बनाया हुआ था गोंसले में वे अपने बच्चों के साथ रहती थी और उसने वर्शा के दिनों के लिए अपने पास कुछ खाने पीने का भी इंतजाम किया हुआ था और वह मौसम का मजा ले रहे थे, दाने खाते और गाने गुन-गुनाते चलो अब रीडिंग स्टार्ट करते हैं, नेक्स्ट पेराग्राफ देखिए तभी बयाने अपने घोंसले से उचक कर देखा, बच्चो उचक कर देखा मतलब उपर उठ कर देखा उसे वर्शा में थर-थर कांपते बंदर पर बड़ा तरस आया, उसने कहा देखो बुरा ना मानो बंदर भाई, मैंने तुमें कितनी बार समझाया कि अपना सारा समय शिरारतों में नश्ट ना करो, बच्चो नश्ट के स्पेलिंग न, आधाश, ट, नश्ट कुछ आगे का भी सोचो, अगर तुमने मेरी तर अपना कोई ठिकाना बना लिया होता और बरसात के दिनों के लिए भोजन का प्रबंध, बच्चो स्पेलिंग देखिए, परक के पैर में पदेन, बरक के उपर बिंदी, ध, प्रबंध पहले से ही कर लिया होता, तो आज यहालत क्यों होती? तो बच्चो, जब चिडिया ने अपने गोंसले से निकल कर देखा था, कि बंधर थर-थर काप रहा है, तो उसको बहुत ही तरसाया था, और उसने बंधर को समझाने की कोशिश की, कि अगर तुमने मेरी तर पहले से ही इंतजाम किया होता, तो तुमें यह दिक्कत नहीं आ आशा करती हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, आप दो बार इस कहाने को फिर से रिवाइस करेंगे, और अपने ममा पापा को सुनाएंगे, अगली सेशिन में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुद बाइगे